गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, ये जो कुछ चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके लाइफ में हमेशा काम आएगी और अगर आपने अभी नहीं सीखा तो बाद में आपको कंपटीशन एग्जाम में दिक्कत आएगी, क्योंकि ये सब चीज़ें वहाँ नहीं बताई जाती है आपको। तो सम बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो एंगल किसे कहते हैं। तो एंगल क्या रहता है, दो रे रहती है जिसका बिगनिंग पॉइंट यानी इनिशियल पॉइंट सेम रहता है, उसको वर्टेक्स बोलते हैं और इनको आर्म भी बोलते हैं। तो यानी ये, ये एक इनिशियल आर्म तो ऐसी रहेगी और ये टर्मिनल ये आपकी घूमती है, है ना। तो जब इधर एंटी क्लॉकवाइज घूमती है ऐसे, तो ये एंगल पॉजिटिव बनता है। ये आपको ध्यान रखना। क्या बोला मैंने, एंगल का मान प्लस तीस डिग्री, नब्बे डिग्री, माइनस नब्बे डिग्री, माइनस तीस डिग्री भी होता है, वो भी मैं बता रहा हूँ। इसीलिए मैंने क्या बोला, एंगल प्लस तीस डिग्री बनता है। ये अभी हमारे काम का नहीं, लेकिन कंपटीशन में आपको पूछा जाता है। तो ये प्लस ये इनिशियल है और ये टर्मिनल, ये ऐसे घूमती है, ऐसे घूम के वापस इधर मिल सकती है। और इनको जैसे मैंने ये लिखा ना थीटा, थीटा जो ये वर्ड है ये ग्रीक लेटर है, है ना। हम जनरली ये जो मेजरमेंट करेंगे इसको एंगल ए भी नाम दे सकते हैं, जैसे बी ए सी अगर नाम देते हैं तो वो भी दे सकते हैं, लेकिन हम जनरली इनको अल्फ़ा बीटा गामा है ना, डेल्टा थीटा फाई, इन नामों से भी यहाँ पर इनको दिखाएंगे हम, ठीक है। अब जैसे एक और आगे बढ़ते हैं, ये दूसरी कंडीशन दी मैंने, ये वर्टेक्स है, ये इनिशियल साइड है, और जब ये हम इधर क्लॉकवाइज चलते हैं ऐसे, यूँ जनरली हम ऐसे घूमते हैं, लेकिन अगर उल्टा घूमें तो ये जो एंगल है ये नेगेटिव आएगा, जैसे माइनस तीस डिग्री, माइनस चालीस डिग्री, माइनस पचास डिग्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, दोनों मैंने बताई ना। ये ऐसे घूमेगा एंटी क्लॉक तो पॉजिटिव बनेगा, और क्लॉकवाइज घूमेगा तो एंगल जो रहेगा वो नेगेटिव बनेगा। और एक ये बहुत महत्वपूर्ण है रिवोल्यूशन, यानी एक कंप्लीट जो टर्न ले लेता है, यानी 360 डिग्री तक घूम जाता है, यानी यहाँ से ये रे जो है टर्मिनल घूमी, घूम के वापस इसमें मिल गई, ये टर्मिनल साइड और इनिशियल साइड दोनों आपस में मिल गई एक राउंड लगाने के बाद, तो उसको वन रिवोल्यूशन। और वन रिवोल्यूशन में कितने डिग्री कवर किया इसने, 360 डिग्री। फिर इसके आगे और बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, है ना, मेजर टू एंगल। तो एंगल को कितनी कैसे मापा जाता है, तो एंगल को अलग-अलग, अ, जैसे अपन डिग्री सेल्सियस और ये टेम्परेचर मापते हैं ना फ़ारेनहाइट में, ऐसे एंगल को मेजर करने के भी अलग-अलग यूनिट्स हैं। तो हम डिग्री में, मिनट में और सेकेंड में जनरली मेजर करते हैं। जैसे तो वन राइट एंगल को क्या लिखते हैं, 90 डिग्री, है ना, प्रोटेक्टर से माप सकते हैं ना हम लोग। तो 90 डिग्री मतलब ये 90 के ऊपर ये डिग्री का निशान लगाया जाता है, ये 90 डिग्री कहलाता है बच्चों।
ठीक है। फिर ये जैसे यहाँ पर आप देख लीजिए, ये इसमें ये डिग्रियाँ बनी हुई है नाइन्टी वन एटी तक, और इनके बीच भी दस दस पार्ट है, फिर उनके भी पार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो वन डिग्री में सिक्सटी मिनट होते हैं। तो जो एक डिग्री है, यहाँ पर एक डिग्री जो है उसको भी हम सिक्सटी मिनट्स में डिवाइड करते हैं। और सिक्सटी मिनट को और बारीक करना हो, छोटा मेजरमेंट करना हो, तो वन मिनट जो होता है सिक्सटी सेकेंड के। तो मिनट को, डिग्री को तो ये एक छोटा सा बारीक जीरो टाइप का बनाते हैं, मिनट के लिए एक डैश बनाते हैं और सेकंड के लिए दो डैश बनाएंगे। ये इनके पहचान करने के तरीके हैं बच्चों। ये वन मिनट है और सेकंड लिखूंगा वन सेकंड तो वन के ऊपर दो डंडे बनाऊंगा मैं, है ना, ये डैश टू डैश, तो ये वन सेकेंड हुआ बच्चों। और अब लास्ट में एक चीज़ और बता देता हूँ, इसका भी बहुत यूज़ करेंगे हम आगे जाकर। एक सर्कुलर सिस्टम में हम इसको मेजर करने का तरीका है रेडियन, और रेडियन को पाई से दिखाते हैं हम जनरली, है ना। तो if the length of arc A B, ये आर्क ए बी कहलाती है यहाँ से यहाँ तक, is equal to the radius, इसकी लंबाई और इस आर्क की लंबाई अगर बराबर है बच्चों, तो ये एंगल जो है वन डिग्री रेडियन होगा। और आपको ये सब भी याद करने की ज़रूरत नहीं, इतना ज़रूर याद रख लेना कि जो 360 डिग्री 2 पाई के बराबर होता है, तो पाई दो का भाग दे देंगे तो पाई बराबर 180 डिग्री होता है, और पाई बाई टू कर देंगे तो 90 डिग्री। तो बहुत सी जगह पाई बाई टू लिखेंगे हम, 90 डिग्री की जगह क्या लिखेंगे, पाई बाई टू। और पाई बाई टू काई में मेजर कर रहे हैं, रेडियन में बच्चों। तो यहाँ पर ये इतना कंप्लीट हुआ। आगे जैसे जैसे मैं चैप्टर बताऊंगा आपको बहुत सारी चीज़ें, ट्रिक्स बताऊंगा, एंगल मेजरमेंट करने का तरीका बताऊंगा, बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको जानकारी मिलेगी। आप इसको देखते रहिए और अपना नॉलेज बढ़ाइए। ओके, थैंक यू बच्चों। एक्सरसाइज 8.1 ले रहे हैं, TRIGONOMETRY की फर्स्ट एक्सरसाइज है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। आप अगर एक बार इसको अच्छे से समझ लेंगे तो आपको TRIGONOMETRY आपको बहुत आसान लगने लगेगी और आप दूसरे बच्चों को भी बता सकेंगे कि TRIGONOMETRY सबसे इजी और इंटरेस्टिंग पार्ट है इस मैथमेटिक्स Class 10th का। तो आइए हम इसको सीखने की कोशिश करते हैं और मुझे पूरा विश्वास भी है कि आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, in triangle A B C right angle at B. आपको एक ट्राइंगल दिया है जिसमें एंगल बी 90 डिग्री दिया है, ए बी 24 है बच्चों, बी सी 7 सेंटीमीटर दिया है और डिटरमाइन आपको ये चीज़ें निकालना है, क्या क्या ये रेशो है।
Sine of angle A, angle A पे खड़े होके साइन रेशो, जो रेशो है एंगल ए के लिए साइन का निकालना है। फिर ए पे ही खड़े होके आपको कॉस का निकालना है। फिर आपको अपनी पोजीशन बदल लेना है, पहले यहाँ खड़े रहना है, अब फिर आपको यहाँ जाके फिर इधर ऑब्जर्व करना है, देखना है और इस ट्राइंगल के रेशो निकालना है। एक साइन का रेशो निकालना है, फिर कॉस रेशो निकालना है, है ना। साइन कॉस क्या है, ये रेशो है, साइड के रेशो है। और ये एंगल क्या है, जहाँ जिसके रिस्पेक्ट में ये एक्यूट एंगल है, जिसके रिस्पेक्ट में हम इनके रेशो निकाल रहे हैं। तो बहुत आसान सवाल है, आप समझेंगे तो आपको बहुत ऐसा लगेगा कि ये बहुत इजी एक्सरसाइज है। तो सबसे पहले क्या है बच्चों, ये सेवन दिया, ट्वेंटी फोर राइट एंगल है, तो पाइथागोरस से थर्ड साइड निकाल सकते हैं हम। अगर तीनों साइड मिल जाएगी तो हमको सारे रेशो निकालने में आसानी रहेगी। तो आप निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. ठीक है बच्चों, तो यहाँ से इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं हम लोग। हाइपोटोनियस निकालना है तो मैंने इसको ए सी लिख दिया अभी, और परपेंडिकुलर को सेवन लिख दिया बच्चों। जनरली हम इसको परपेंडिकुलर, अगर यहाँ खड़े हैं तो परपेंडिकुलर ये होगा और ये बेस होगा, और ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर क्या नोट कर लिया, देखिए सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन हो गया, twenty four five seventy six होता है, दोनों को ऐड किया सिक्स ट्वेंटी फाइव हो गया। सिक्स ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर लिख सकते हैं हम, सिक्स ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर लिख सकते हैं। स्क्वायर से स्क्वायर हट गया तो ए सी इक्वल टू कितना मिल गया बच्चों, ट्वेंटी फाइव, है ना। तो हमने यहाँ से ए सी जो ये साइड कितनी ले आए हैं बच्चों, हाइपोटोनियस जो है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हम लेकर आ गए हैं। अब आपको क्या निकालना है, टू फाइंड। अब फर्स्ट वाला है टू फाइंड, है ना, रेशियो निकालना है। फर्स्ट है साइन है, फिर सेकंड है कॉस है। तो देखिए जब भी आपको रेशियो निकालना हो तो आप पंडित का ज़रूर नाम रख लीजिए, पंडित को याद करिए, क्योंकि TRIGONOMETRY आप में पंडित आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो पंडित क्या फार्मूला दिया पंडित ने बच्चों, बताओ तो। पंडित बद्री प्रसाद क्या करता है, वो हर हर बोलता है। तो ये पंडित जी हमारे बहुत काम के हैं। तो पहला जो रेशो आपको मैंने बताया था ये साइन रेशो कहलाता है, ये कास का रेशो है, ये टेन का है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों, सो दिस इम्प्लाइज, यहाँ से देखिए साइन ए, साइन ए का मतलब हुआ आप एंगल ए पे खड़े हो। जब ए पे खड़े हो तो सामने वाली भुजा जो अपोजिट साइड है आपका, है ना, side opposite to angle A, इस एंगल ए की अपोजिट साइड ये परपेंडिकुलर होगी और ये एडजेसेंट साइड बेस होगी, ये ध्यान रखना। ये अभी परपेंडिकुलर, और जब सी पे खड़े होगे तो side opposite to angle C ये हो जाएगी, तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगी, ये बेस हो जाएगी। तो अभी ए वाली कंडीशन में परपेंडिकुलर सेवन है, बेस ट्वेंटी फोर है। तो अगर हम इसको लिखते हैं साइन ए, तो पंडित बद्री प्रसाद से क्या होता है, पी बाई एच होता है, ठीक है ना। तो पी बाई एच होता है तो इसको क्या लिख देंगे, परपेंडिकुलर कितना है इसके सामने, सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। और एच हाइपोटेनस कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव, ये आपका एक आंसर आ गया। एंड अब कॉस ए निकाल रहे हैं, कॉस ए, कॉस पंडित बद्री प्रसाद के पास गए वापस, ये क्या होता है बी बाई एच। तो आपने क्योंकि एंगल ए के लिए रहेगा यही, लेकिन आप कहाँ खड़े हो ये देखना है। एंगल ए पे खड़े हैं तो बेस क्या होगा, पहले तो बी बाई एच लिख लेते हैं, base upon hypotenuse. Angle A के लिए बेस हो गया ट्वेंटी फोर, हाइपोटेनस हो गई ट्वेंटी फाइव, कितना हो जाएगा हाइपोटेनस ट्वेंटी फाइव। देखिए कॉस ए क्या हो गया बी बाई एच, तो बेस हो जाएगा ट्वेंटी फोर और हाइपोटेनस तो ट्वेंटी फाइव ही रहेगी बच्चों आपकी। तो ये दो आंसर फर्स्ट वाले के, ये दोनों आपके आंसर आ गए, ठीक है बच्चों। इसी प्रकार से अब हम सेकंड लेते हैं। सेकंड में क्या फाइंड करना था, टू फाइंड साइन सी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आप, है ना, यह साइन सी और कॉस सी ये निकालना है। तो दिस इम्प्लाइज, देखिए अब आप यहाँ खड़े हो गए हो साइन सी पे, तो इधर देखेंगे आपके अपोजिट साइड, ये side opposite to angle A ये कहलाएगी ए बी, यानी ये परपेंडिकुलर होगी। जब यहाँ खड़े हैं तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगी और बेस ये हो जाएगी, हाइपोटेनस तो दो सब में कॉमन रहती है, और ये एडजेसेंट साइड जो है ये बेस हो जाएगी। और आप अगर अपोजिट साइड याद रखेंगे परपेंडिकुलर तो बेस अपने आप मालूम पड़ जाएगा, हाइपोटेनस तो वही रहता है। तो यहाँ से साइन क्या होगा बच्चों, पंडित जी के पास चलते हैं वापस, क्या कहते हैं साइन, साइन आप चाहे कहीं पे भी खड़े हो, पंडित जी से पहले आपको पूछना ही है। तो पंडित जी ने आपको कहा है साइन मतलब होता है पी बाई एच। अब आपको देखना कहाँ खड़े हैं, आप सी पे खड़े हैं तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, opposite side opposite to angle C क्या हो जाएगी ये, तो परपेंडिकुलर ट्वेंटी फोर और हाइपोटेनस ट्वेंटी फाइव। तो हमने यहाँ पर नोट कर दिया perpendicular twenty four hypotenuse twenty five. And कॉस सी, फिर कॉस के लिए सी पे खड़े हैं तो कॉस के पंडित जी के पास गए तो पंडित जी ने बताया बी बाई एच होता है cos, sine P by H, cos B by H और टेन पी बाई बी। तो कॉस क्या होता है, बी बाई एच। तो बेस क्या हुआ, इसके लिए बेस हुआ सेवन, हाइपोटेन्यूज ट्वेंटी फाइव, तो बी बाई एच मतलब हुआ सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। बस यही निकालना था, आपके आंसर आ गया बच्चों, है ना। तो आपको समझ में आया होगा, मुझे लग रहा है क्वेश्चन इजी है, आप कोशिश करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आने लग जाएंगे। अभी मैं आपके साथ हूँ, आप चिंता मत करिए। ओके, थैंक यू बच्चों। क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं और जब इसको हल करोगे तो आपको TRIGONOMETRY बहुत आसान लगने लगेगी। अब देखिए, आपको ये फिगर दिया हुआ है जिसमें राइट एंगल क्यू पर है, हाइपोटोनियस थर्टीन है और एक साइड ट्वेल्व है, दूसरी साइड आपको नहीं दी है। तो कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस से दूसरी साइड जो मालूम नहीं है उसको निकाल लेंगे, ठीक है। आपको जो दिया वो हमने यहाँ नोट कर लिया, angle Q equal to ninety degree और ये हाइपोटोनियस पी आर है थर्टीन सेंटीमीटर, एक दूसरी साइड जो है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर, थर्ड साइड हमको मालूम नहीं है, उसको निकालना है बच्चों हमको। और आपको टेन पी यानी एक बार पी पे खड़े होकर टेन का रेशो निकालना है, ट्राई है ना, ट्रायंगल की साइड का रेशो निकालना है जो कि टेन कहलाता है, है ना। ऐसे फिर एक बार आर पे खड़े हो जाना है, यहाँ पर खड़े हो गए और कॉट रेशो जो है वो कॉट निकालना है। बहुत आसान है, आपको आ जाएगा। तो पहले सबसे पहले थर्ड साइड निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर पाइथागोरस अप्लाई करते हैं, तो हाइपोटोनियस की जगह हमने थर्टीन नोट कर लिया बच्चों, और परपेंडिकुलर स्क्वायर की जगह अभी ट्वेल्व नोट कर लेते हैं हम, और बेस यानी आर क्यू निकालना है आपको, ठीक। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं बच्चों। देखिए बच्चों, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्स नाइन हो गया, ट्वेल्व का वन फोर्टी फोर हो गया, R Q square as it is है, वन फोर्टी फोर को उधर भेज दिया तो ट्वेंटी फाइव बचा हमारे पास, ट्वेंटी फाइव को फाइव का स्क्वायर लिख लिया हमने, और ये आर क्यू का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो आपका आर क्यू जो थर्ड साइड है बच्चों वो कितनी आ गई, यहाँ पर फिगर में देखें तो ये आपको फाइव सेंटीमीटर, ठीक है ना, ये थर्ड साइड आ गई। अब आप हम क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन में क्या कहा है, टेन पी, तो टेन पी पे खड़े हैं, तो सबसे पहले पंडित बद्री प्रसाद को आप नोट कर लीजिए, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। आप जब भी TRIGONOMETRY सॉल्व करेंगे आपको इनको याद रखना है, पंडित जी की हेल्प लेना ही है, ये आपके बहुत सहायता करेंगे आपको। तो ये पंडित बद्री प्रसाद जी को नोट कर लिया। अब हम टेन का वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो, तो टू फाइंड है ना, पहले निकाल लेते हैं टेन पी। टेन पी तो पंडित बद्री प्रसाद जी से पूछते हैं टेन क्या होता है। देखो ये होता है sine P by H, B by H cos और पी बाई बी, तो पी बाई बी होता है बच्चों टेन। और आपको खड़े कहाँ होना है, पी पर, तो पी पे खड़े हुए तो ये oppose side opposite to angle A की अपोजिट साइड यानी पी की अपोजिट साइड ये हुई, तो ये परपेंडिकुलर होगा और बेस क्या हो जाएगा ट्वेल्व। तो हमने क्या नोट कर लिया बच्चों, यहाँ पर परपेंडिकुलर फाइव और ये बेस जो है ट्वेल्व हो गया। फिर आपको निकालना है, दूसरा निकालना था कॉट आर, तो कॉट आर, अब आप कहाँ खड़े हो गए, आर पे, तो आर पे यहाँ खड़े हो गए। अब कॉट क्या होता है, तो बच्चों ये मैंने बताया था sine P by H cos B by H tan P by B, फिर इनके उल्टे H by B P cosec, sine का उल्टा कोसेक होता है, बी बाई एच कॉस तो कॉस का उल्टा होता है सेक, तो एच बाई बी होता है, और टेन होता है पी बाई बी तो बी बाई पी होता है कॉट। तो कॉट पंडित बद्री प्रसाद जी ने क्या बताया, बी बाई पी होगा। ठीक, अब खड़े कहाँ हैं, आर पर खड़े हैं, आर पर खड़े हैं तो बेस क्या हो गया ये, और ये साइड अपोजिट ये परपेंडिकुलर है ना, तो बेस हो गया फाइव और ये साइड अपोजिट इस परपेंडिकुलर क्या हो गया ट्वेल्व। तो बच्चों ये भी फाइव बाई ट्वेल्व आ गया, ये भी फाइव बाई ट्वेल्व आया दोनों। अब आपको निकालना था according to question tan P minus cot R, तो टेन पी लिख दीजिए पहले, tan P minus cot R और इसका वैल्यू निकाल लीजिए। तो क्या वैल्यू आ रहा है देखिए, टेन पी का वैल्यू है फाइव बाई ट्वेल्व, ये भी कितना है फाइव बाई ट्वेल्व, तो आपका आंसर क्या आ गया जीरो, दोनों कैंसिल हो गया। ये सवाल कंप्लीट हो गया आपको। तो मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। तो ये यहाँ पर कंप्लीट होता है आपका क्वेश्चन सेकेंड।